Hello everyone, good afternoon. कैसे हैं आप सभी? एक बार फटाफट से बताइए आपका ऑडियो वीडियो क्लियर है? Are we live now? Okay, I think we are live and everything is cool. Hello Tatya Vinchu, how are you? एक बार फटाफट से सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देंगे। <clears throat> Okay, then आज का सेशन जो है हम स्टार्ट करते हैं। Hello Bharti, good afternoon Aman, good afternoon Manjeet. I think मुझे थोड़ा सा कमेंट्स जो हैं वो लेट रिसीव हो रहे हैं। चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का जो सेशन है this is about appointments July twenty twenty two. अच्छा, तुम लोगों का एक बार स्वागत कर देती हूँ। Hello everyone, this is Sheetal Sharma and you are watching me on Oliveboard YouTube channel and I am your G A G K faculty and I welcome all of you on Oliveboard channel daily, जहाँ पर बारह बजे दोपहर में हमारी क्लास होती है। So do not forget to join all these amazing session of current affairs, banking awareness, static awareness only on Oliveboard at twelve P M in the afternoon. ठीक है, कैसा लगा? बढ़िया था। <clears throat> अब ये तो नहीं कहोगे कि मैम स्वागत अच्छा नहीं किया, मैंने अपनी तरफ से बहुत अच्छा किया है। तो अब आज से जो हमारा सीरीज़ है जुलाई monthly current affairs हम करेंगे, because हर महीने हम ऐसे ही करते हैं कि जो भी मंथ के current affairs होते हैं उनको टॉपिक वाइज करते हैं, उससे बेटर हमें आइडिया मिल जाता है। एंड टॉपिक वाइज इसलिए करते हैं क्योंकि ज़्यादातर जितने भी क्वेश्चंस होते हैं इन टॉपिक से ज़्यादा आते हैं। तो जिन भी टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आते हैं, जिनके चांसेस ज़्यादा होते हैं, वहाँ से हम शुरू करते हैं। <laughs> क्वेश्चन फॉर्म में है या डायरेक्ट आंसर? क्वेश्चन फॉर्म में है, <clears throat> एम सी क्यू फॉर्म में है, और उसके बाद हम खुद से लिखेंगे। ठीक है, मज़ा आ गया, बस मज़ा ही आना चाहिए। ओके then start करते हैं आज का सेशन। आज़ादी का महोत्सव जो है अच्छे से मनाया, बिलेटेड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। <clears throat> आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और सिर्फ ये थोड़ी है पंद्रह अगस्त के लिए ही आज़ादी महोत्सव है, आज़ादी महोत्सव हमारा डेली का है। डेली आज़ादी का एहसास कर रहे हैं, डेली आज़ाद घूम रहे हैं, जहाँ चाहे जाना चाहते हैं वहाँ जा सकते हैं, जो चाहे वो कर सकते हैं। तो ये आज़ादी महोत्सव जो है, लेकिन ये आज एंड हो जाएगा। भले ही आपका आज़ादी महोत्सव पूरे साल भर चलता रहे, बट ये ऑफर आज एंड हो जाएगा, जिसमें आपको डबल वैलिडिटी और ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ मिल रहा है बैंकिंग सब्सक्रिप्शन पर by using Sheetal code. Sheetal code का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये है कि मैम हमें बहुत सारे कोर्सेज नहीं लेने, देखो अगर आपको बहुत सारे कोर्सेज परचेज करने, बहुत सारे एग्जाम देते हो, सभी कोर्सेज की तुमको टीचिंग मिल जाए, कोचिंग मिल जाए, तो फिर बैंकिंग सुपर एलिट ले लो। लेकिन अगर ये है कि मैम सिर्फ एक दो एग्जाम टारगेट कर रहे हैं, इंडिविजुअल बैच परचेज करना चाहते हैं तो फिर आप शीतल कोड का यूज़ कर सकते हैं। फिफ्टी फाइव परसेंट ऑफ है, आज का लास्ट डे है। शीतल कोड यूज़ करना मत भूलना, तभी तुम्हें फिफ्टी फाइव परसेंट ऑफ और double validity plus twenty five percent off मिलेगा। इन सभी पर अभी, इन सारे बैचेस पर आपका अभी <clears throat> fifty five percent off चल रहा है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि मैम आपका पेड बैच आया कि नहीं आया है, तो मेरा पेड बैच आ चुका है। R R B P O clerk mains topper batch आ चुका है, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। Today is the last day to avail this at one three four nine rupees में इसको आप अवेल कर सकते हैं। ठीक है, जिन्होंने इसका डेमो क्लास लिया होगा उनको पता लग गया होगा कि बहुत ही धमाकेदार सेशन होने वाला है और बहुत ही अमेजिंग यहाँ पर मैं आपको जी ए जो है वो कराने वाली हूँ। जर्नल अवेयरनेस आपको यहाँ पर पूरा कवरेज मिलेगा, तो आपको कोई भी टेंशन वाली बात ही नहीं है। और मैंने ऑलमोस्ट अपना पेन फेंक दिया, रुको यार, आज कॉमेडी हो गई है मेरे साथ में। चलो आगे बढ़ते हैं। बस ये बताना था कि R R B P O clerk mains की तैयारी कर रहे हो तो टॉपर्स बैच आ चुका है। जिसको भी थोड़ा सा भी कॉन्फिडेंस है, जिन्होंने भी पीओ का प्रीलिम्स दे दिया है, कॉन्फिडेंस है कि तुम लोग मेंस क्रैक कर सकते हो, तो शीतल कोड का शीतल कोड को यूज़ करना, शीतल लिखना और यहाँ पर इस बैच को परचेज़ कर सकते हो। Oliveboard YouTube Telegram channel भी आपको लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा आप oliveboard डॉट इन की वेबसाइट या ऐप पर जाकर ये सारे कोर्सेज देख सकते हो। First question on your screen, फटाफट से आंसर करिए सभी लोग। क्या होगा इधर? पैसे नहीं, अब मैं इसका क्या करूं? <clears throat> तुम्हें ज़रूरत भी नहीं है <laughs> तातिया मिंचू, तुम्हें ज़रूरत भी नहीं है। अरे एक दिन बाद मिले ना, इस इस खुशी के अंदर हूँ मैं। हाँ बिल्कुल, भावनाओं में बह गई और फिर फ़ोन कहीं, फ़ोन कह रही हूँ, पेन कहीं और ही गया। आज पता नहीं क्या हो रहा है मुझे, बहुत क्लमजी हो गई हूँ। एक पता नहीं मेरे गले को क्या हो गया है, रानी मुखर्जी जैसी आवाज़ हो चुकी है मेरी। और ना मैंने कुछ ठंडा खाया है, ना मेरे को कोई सर्दी लगी है, पता नहीं ये क्या हुआ है, किस खुशी में हुआ है। शायद मेरी इतनी अच्छी आवाज़ थी, अब वो ख़राब हो चुकी है। Okay, first question on your screen, who has been appointed as the new C E O of Paytm Payment Services Limited? Paytm Payment Services Limited. अगर किसी ने मेरे साथ में olivebaord का करंट अफेयर्स मैंने आपको कराया था direct from Oliveboard bold P D F से, तो उसमें आप लोगों को पता होगा क्या होगा आंसर इधर, प्रखर अग्रवाल, प्रभा बंसल, शुभम अरोड़ा या फिर नकुल जैन। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, नकुल जैन जो है ये क्या अपॉइंट हुए हैं C E O of Paytm Payment Services Limited के, यानी कि ये पेमेंट सर्विसेज से रिलेटेड इसकी क्या है, सब्सिडरी है पेटीएम की। अगर आपसे पूछूँ M D and C E O of Paytm कौन है, तो आंसर क्या होगा, फाउंडर भी यही है, M D and C E O भी यही है, नाम है उनका विजय शेखर शर्मा। अगर आपसे पूछूं कि पेटीएम जो है इसका हेडक्वार्टर किधर होगा, इसका फाउंडेशन कब हुआ, तो दो हज़ार दस में, अगस्त दो हज़ार दस में इसका फाउंडेशन होता है, इसकी स्थापना होती है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो किधर है, नोएडा यू पी के अंदर है, ये आपको याद रखना है। Next question here on your screen, फटाफट से आंसर करिए क्या होगा। Who has been appointed as new chief economist and senior vice president for development economics at the World Bank?
वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या होगा आंसर इधर? नए चीफ इकोनॉमिस्ट के साथ साथ सीनियर वाइस प्रेसिडेंट किसके लिए अपॉइंट हुए हैं? वर्ल्ड बैंक के अंदर डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स के लिए अपॉइंट हुए हैं। ऑप्शन है इधर निशांत गोयल, हेम तिवारी, सौरभ जोशी या फिर इंदरमीत गिल। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? बिल्कुल सही है, यहाँ पर ऑलरेडी सभी लोगों का करेक्ट आंसर इधर आ रहा है, तो करेक्ट आंसर इधर होगा इंदरमीत गिल। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं आपसे पूछूँ who is the chief economist officer in I M F, World Bank की बात कर रहे हैं तो I am F की भी बात कर लेते हैं। I am F में कौन है, फटाफट से लिख के बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर, सभी का आंसर आना चाहिए। इनका अपॉइंटमेंट कब से होगा, इस पोस्ट को कब से ग्रहण करेंगे या इस पोस्ट के ऊपर कब से ज्वाइन करेंगे? With effect from first of April twenty twenty two, यानी कि एक अप्रैल से यहाँ पर ये क्या करेंगे, ज्वाइन करेंगे। इसी के साथ में इन्होंने एक और चीज़ यहाँ पर काफ़ी बड़ा मार्क बनाया है कि ये जो गिल हैं ये बने हैं second Indian to serve as second Indian to serve as chief economist. ठीक है, यानी कि पहले ये पहले नहीं है, ये दूसरे ऐसे चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं, इनसे पहले कौन बन चुके हैं? अब ये आपका स्टैटिक का क्वेश्चन हो जाता है, तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि दो हज़ार बारह से लेके दो हज़ार सोलह तक जो कौशिक बासु जो थे वो यहाँ पर फर्स्ट इंडियन थे जो क्या बने थे, chief chief economist of World Bank बने थे। ठीक है, चीख निकल आई थी उनकी जब वो बने थे chief economist of World Bank, ये याद रहेगा आपको। हाँ बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर क्या होगा? जो पियर पियरे ओलिवर हैं वो क्या है, I am F के चीफ इकोनॉमिस्ट हैं। अगर मैं आपसे पूछूं where are the headquarters of World Bank, तो वेरी इजी आंसर हो जाएगा वॉशिंगटन डी सी यू एस ए। और अगर आपसे पूछूं कि इसका एस्टैब्लिशमेंट कौन से ईयर में हुआ था, तो वो आंसर क्या होगा, कोई बता सकता है मुझे कौन से ईयर में इसका एस्टैब्लिशमेंट किया गया था? So it was established in July nineteen forty four, in the same year when I M F was established on Bretton Woods conference के रिकमेंडेशन uh, पर इसको लाया गया था। हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन डी सी यू एस के अंदर है। Who can tell me how many member countries are there associated with World Bank? World Bank के साथ में टोटल कितनी कंट्रीज इसकी मेंबर कंट्रीज हैं, मेंबर स्टेट्स हैं, तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? अगर इस क्लास का पी डी एफ चाहिए आपको तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मुझे मेरे Telegram channel Sheetal Sharma zero one पर। इसके जो प्रेसिडेंट है वो कौन होंगे? तो सबसे बड़ी पोस्ट जो होती है वो प्रेसिडेंट की होती है, तो यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मालपास। सबसे ज़्यादा माल किसके पास है? वर्ल्ड बैंक के पास में बहुत सारा माल है, बाकी देशों को देता रहता है, तो डेविड के पास भी माल है, तो इसीलिए वो उसके प्रेसिडेंट है। ठीक है, <clears throat> बिल्कुल सही। करेक्ट आंसर क्या होगा? टोटल एक सौ नवासी इसकी क्या है, मेंबर कंट्रीज है। और लास्ट कंट्री कौन सी है? न्यूरो। ये क्यों बात कर रहे हैं हम? इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि जनरली जितने भी क्वेश्चंस आते हैं आपके स्टैटिक अवेयरनेस है वो इसी टाइप से आते हैं। आपसे headquarter, establishment, member countries, last added member country, कोई भी न्यू चेंज हुआ है वो आपसे पूछ लेगा, लास्ट चेंज पूछ लेगा। इंद्रमीत गिल कौन से नंबर के इंडियन बने हैं to serve as chief economist of World Bank, ये पूछ लेगा। और सेकंड ये है तो फर्स्ट कौन बने, कौन से ईयर में बने, ये पूछ लेगा। तो ये सारा कुछ मैंने इस क्वेश्चन में लिख दिया है। I hope कि आपको इससे काफ़ी हेल्प मिलेगा। Next is here, who has been appointed as new C E O of Vodafone Idea. आपको पता है कि दो टेलीकॉम मेजर कंपनीज जो थी वोडाफोन और आइडिया, इन्होंने इनका सबमर्ज हुआ था, वोडाफोन आइडिया बन चुके हैं with a symbol we आई। अगर आप इनके शोरूम वगैरह पे भी देखोगे तो वी आई के नाम से ये <clears throat> denote होते हैं। uh, मेरे को मेरी आवाज़ ऐसी लगती है, अगर तुम में से किसी ने इंस्टाग्राम देखा होगा स्पेशली गर्ल्स ने, तो there is one makeup artist something like that, नाम कुछ बंसल बंसल है, बी बंसल कुछ ऐसे, आगे का नाम याद नहीं आ रहा, तो उसकी आवाज़ ऐसी है जैसी फ़िलहाल में मेरी आवाज़ हो गई थी, अभी मेरा थोड़ा सा बेटर फील हो रहा है। यहाँ पर क्या होगा आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा? विवेक सिंह, रविंदर टक्कर, अक्षय मुंद्रा या फिर सोनम तिवारी। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, यहाँ पर बोर्ड ऑफ मीटिंग्स हुआ, यहाँ पर उन्होंने किसको अपॉइंट किया है एज सी ई ओ, तो याद रखना है आपको। पहले यहाँ पर रविंदर टक्कर जो थे इनको क्या किया गया था, इनको अपॉइंट किया गया था। अब इनको रिप्लेस करके अक्षय मुंद्रा जो हैं ये क्या अपॉइंट हुए हैं, अक्षय मुंद्रा अपॉइंट हुए हैं as the new C E O of Vodafone India, ये याद रहेगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इधर क्या होगा, who among the following has been appointed as the International Association. अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि ऐसा कौन सा पेमेंट बैंक है, कौन सा पेमेंट्स बैंक है जिसको शेड्यूल्ड बैंक का दर्जा दिया गया है, मिल गया है, उसको शेड्यूल्ड बैंक बनाने का अप्रूवल दे दिया है आर बी आई ने, तो आंसर क्या होगा? कौन से पेमेंट बैंक को अभी शेड्यूल्ड बैंक बनाया गया? शेड्यूल्ड बैंक कौन सा होता है? जो आपका आर बी आई एक्ट होता है ना, नाइनटीन थर्टी फोर का आर बी आई एक्ट है नाइनटीन थर्टी फोर का, उसके सेकंड शेड्यूल के अंदर जो भी कंडीशंस हैं उनको जो भी बैंक फुलफिल करता है उसको किसका दर्जा मिलता है, शेड्यूल्ड बैंक का दर्जा मिलता है। और ये डायरेक्ट आर बी आई के सुपरविजन के अंदर आता है और आर बी आई से इसको बहुत सारी you know facilities वगैरह मिलती है, जैसे clearing house facilities, cheque clearing house facility मिलती है। तो अभी फ़िलहाल में आपका भारतीय एयरटेल पेमेंट बैंक जो है, एयरटेल पेमेंट बैंक को यहाँ पर किसका दर्जा दिया गया है, शेड्यूल्ड बैंक का, in the month of July. मैं जुलाई मंथ के करंट अफेयर्स की बात कर रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन आ चुका है आपका, Who among the following has been appointed as the International Association of Ports and Harbours in July twenty twenty-two?
क्या होगा आंसर? इनमें से किसको चुना गया है International Association of Ports and Harbour का यहाँ पर? तो आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इन्नारासु करुणेसन जो हैं, इनको क्या अपॉइंट किया है कि ये रिप्रेजेंटेटिव होंगे फ्रॉम इंडिया। ये यहाँ पर क्या करेंगे, इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेशन करेंगे। मैं लिख देती हूँ इधर क्वेश्चन में लिखना भूल गई, that he will be representating और रिप्रेजेंटेटिंग इंडिया, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम इंडिया के तौर पर एनारासु करुणेशन जो है इनको क्या किया गया है, अपॉइंट किया गया है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर आपसे यहाँ पर पूछेगा कि इन्होंने ये अभी फ़िलहाल में कौन कौन सी जगह पर ये पोर्ट्स वगैरह जो होते हैं ना, बंदरगाह वगैरह, वहाँ पर रहते हैं। अब बंदरगाह से मेरे दिमाग में एक चीज़ और आई कि अभी फ़िलहाल में एक आपका क्या है, आ, हंड्रेड परसेंट लैंड लॉर्ड बेसिस पर, अथॉरिटी पर, यानी कि ट्रिपल पी मॉडल पर जो आपका पोर्ट चल रहा है, जो कि भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट भी बोला जाता है, उसने यहाँ पर लैंड लॉर्ड मॉडल पर वो पहला ऐसा क्या बना है, फर्स्ट पोर्ट बना है। उस पोर्ट का नाम आपको बताना है। क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हो जाएगा जे एल एन पोर्ट, ठीक है। क्या हो जाएगा आंसर? जे एल एन यानी कि जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ऑफ मुंबई। ये इकलौता ऐसा पोर्ट है इंडिया का जो यहाँ पर फीचर हुआ था वर्ल्ड के टॉप थर्टी कंटेनर पोर्ट की लिस्ट में। Top thirty containers all around the world जो पोर्ट्स थे उनमें से एक इंडिया की तरफ से इकलौता यही फीचर हुआ है अब तक। Next is there who among the following was appointed as the new prime minister of Sri Lanka in July twenty twenty two. July दो हज़ार बाईस में किसको अपॉइंट किया गया है नया प्राइम मिनिस्टर श्रीलंका का? ऑप्शन है आपके महिंदा, रानिल, दिनेश या फिर साजिद। क्या हो जाएगा यहाँ पर correct answer? Very nice, correct answer हो जाएगा यहाँ पर। देखो रानिल विक्रमसिंघे जो हैं इनको अपॉइंट किया गया था एज the new president, क्योंकि गोटाबाया राजपक्षे जो थे वो निकल पड़े। कहाँ निकल पड़े? भाग गए। क्या करके? रिजाइन करके, क्योंकि आपको पता ही है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है। तो उनकी जगह पर अब रानिल विक्रमसिंघे को बना दिया नया प्रेसिडेंट। लेकिन रानिल विक्रम सिंह तो सिंघे तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, तो अब प्राइम मिनिस्टर की जगह खाली हो गई, तो उसको भरा किसने? दिनेश गुनावर्धना जो है उन्होंने इसको क्या किया है, फुलफिल किया है यहाँ पर। और किसको सक्सीड किया इन्होंने? रानिल विक्रमसिंघे को सक्सीड किया। अब ये कौन से नंबर के, अगर मैं आपसे पूछूँ रानिल विक्रमसिंघे जो है ये कौन से नंबर के प्रेसिडेंट बने, तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। और अगर आपसे पूछेगा कि दिनेश गुनावर्धना कौन से नंबर के प्रेसिडेंट बने, प्राइम मिनिस्टर बने श्रीलंका के, तो याद रखना ये बने fifteenth prime minister, fifteenth P M of Sri Lanka. Whereas रानिल जो है ये क्या बने? ये बने नाइन्थ प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका। फिर प्रेसिडेंट की बात आई तो मुझे याद आया कि भारत के अंदर भी नए प्रेसिडेंट बने हैं। कौन से नंबर की अभी प्रेसिडेंट बनी है और उनका नाम क्या है? द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू जो कि हमारी कौन से नंबर की प्रेसिडेंट बनी है? फिफ्टींथ प्रेसिडेंट बनी है। ट्राइबल लीडर या ट्राइबल प्रेसिडेंट, पहली ट्राइबल लीडर है, फर्स्ट ट्राइबल लीडर नहीं कहूँगी, फर्स्ट ट्राइबल प्रेसिडेंट हैं और सेकंड वुमेन प्रेसिडेंट बनी है। सेकंड वुमेन प्रेसिडेंट बनी है आफ्टर प्रतिभा पाटिल। फर्स्ट कौन सी थी? प्रतिभा पाटिल थी। दूसरी इस तरीके की महिला राष्ट्रपति ये बनी है और पहले नंबर की कोई ट्राइबल एरिया से आने वाला प्रेसिडेंट जो है वो ये बनी है। Next is here, who among the following was appointed as the new prime minister of Sri Lanka. मैंने पिछले का क्वेश्चन क्या था? प्राइम मिनिस्टर, यहाँ पर प्रेसिडेंट होगा भाई, इसको चेंज कर लेना, इसको प्रेसिडेंट कर लेना, न्यू प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका। क्या हो जाएगा आंसर इधर? अब सीधा सीधा आंसर करेक्ट होगा रानिल विक्रमसिंघे, जो कौन से नंबर के प्रेसिडेंट बने हैं? नाइन्थ प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका। ठीक है, अभी आपको पता है कि वाइस प्रेसिडेंट भी चुने जा चुके हैं हमारे इंडिया के। Who is the vice president of India, जो कि यहाँ पर वेस्ट बंगाल के क्या थे? गवर्नर थे। तो अब वेस्ट बंगाल के जो राज्यपाल गवर्नर, क्या नाम है उनका? जगदीप धनखड़। क्या नाम है उनका? जगदीप धनखड़ जो है ये क्या बने हैं? वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बने हैं। Good afternoon, good afternoon everyone. अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सी पार्टी की तरफ से ये आए हैं, यानी कि आपको पता है ना कि इनका नाम जो होता है एक अपोजिशन पार्टी में से होता है या एक उनमें से होता है, तो ये कौन सी पार्टी के हैं? ये एन डी ए पार्टी की तरफ से नॉमिनेटेड ये उनके कैंडिडेट हैं। अगर आपसे पूछूं जो हमारी प्रेसिडेंट बनी है द्रौपदी मुर्मू, उनको अपनी तरफ से कौन सी पार्टी ने उनका जो कैंडिडेचर है वो नॉमिनेशन फाइल किया था द्रौपदी मुर्मू का, तो आंसर क्या होगा? द्रौपदी मुर्मू का कैंडिडेचर जो है ये किसने फाइल किया था? अगर आपसे पूछा जाएगा जगदीप धनखड़ जो है ये कौन से नंबर के वाइस प्रेसिडेंट बने, तो आंसर क्या होगा? और वाइस प्रेसिडेंट जो होता है वो क्या बनता है, वो कौन से जगह का चेयरमैन बनता है, कहाँ का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी बनता है, तो आंसर क्या होगा? तो वाइस प्रेसिडेंट बनने के साथ साथ जगदीप धनखड़ जो हैं वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन बने हैं किसके? राज्यसभा के। तो तुम लोगों ने अगर कल एक क्लिपिंग देखा होगा जिसके अंदर आपके जो वो एम पी हैं, क्या नाम है उनका, बड़े ही यंग एज के हैं, मैं नाम भूल गई, आर से नाम है, ए से नाम है, कुछ ऐसे ही नाम है, नाम नहीं ध्यान आ रहा है, पता नहीं कैसे स्किप हो गया। तो उनका कुछ वो चल रहा था कि कुछ पहले प्यार के ऊपर चल रहा था, जिसमें अभी हमारे जो फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं एम वेंकैया नायडू, तो उनके साथ में ही कुछ चल रहा था। तो वो उनसे पूछ रहे थे कि तुमको पहला प्यार कितनी बार हुआ है, एक बार होता है पहला प्यार, दो बार होता है, तुम्हें प्यार कितनी बार होता है, एक ही बार होता है ना। तो इस टाइप से उनका कुछ कन्वर्सेशन चल रहा था। हाँ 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 हाँ, राघव चड्ढा, राघव चड्ढा, हाँ आपसे, हाँ आप पार्टी से हैं, तो वही कह रही थी ना, आर से नाम है, आर से नाम है। ओके, सो ये भी कि इनका कैंडिडेचर भी किन की तरफ से था, एन डी ए की तरफ से था। तो अभी यहाँ पर एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन बनेंगे राज्यसभा के, वो जगदीप धनखड़ बनेंगे। किसको रिप्लेस करेंगे, ये रिप्लेस करेंगे एम वेंकैया नायडू को। Okay, next is here who has been appointed as managing director of Ratan India Power. इनमें से किसको यहाँ पर अपॉइंट किया गया as M D of Ratan India Power? देखो power, renewable energy, electric vehicles, ये सारी चीज़ें अब आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लाइमेट चेंज से कुछ भी हो पकड़ लो उसको और अंदर तक डेप्थ तक पढ़ डालो, क्योंकि अब ये क्या है, ये आपकी मेन चीज़ें हैं। तो तुम लोगों से ये पूछा जाएगा, तुम लोगों से ये बार बार पूछा जाएगा और तुमको पता होना चाहिए। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ब्रिजेश गुप्ता जो है, इनको नया एम डी अपॉइंट किया गया है रतन पावर का। अब बोलोगे मैम रतन पावर, बहुत लोगों ने तो इसका नाम ही नहीं सुना होगा। ये एक प्राइवेट कंपनी है, पावर जनरेशन कंपनी है, जो यहाँ पर थर्मल पावर प्लांट इनके हैं अमरावती और नासिक महाराष्ट्र के अंदर। और इनके जो थर्मल पावर प्लांट है वो काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, अराउंड twenty seven hundred megawatt की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी के साथ में अमरावती और नासिक जो है उसके अंदर ये प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि तेरह सौ पचास मेगावाट अमरावती में प्रोड्यूस होता है और तेरह सौ पचास मेगावाट नासिक में प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो ये महाराष्ट्र की कंपनी है और इन्होंने ये जो यहाँ पर रतन इंडिया पावर, तो देखो अभी आपको पता है कि थर्मल पावर प्लांट्स जो थे उसमें बहुत ज़्यादा किल्लत आ गई थी, कोयले की किल्लत आ गई थी, काफ़ी सारी चीज़ें हो गई थी because Russia Ukraine की वॉर की वजह से। तो जिसके बाद में हमने देखा था कि यहाँ पर बहुत कम एनर्जी जनरेशन हो रहा है, जिसकी वजह से पावर कट काफ़ी ज़्यादा फेस किए गए थे। तो एक सौ पैंतीस मेगावाट इधर और नासिक के अंदर भी one thirty one three five zero one three five zero megawatt Nashik के अंदर भी प्रोड्यूस हुआ था महाराष्ट्र के अंदर। कितना टोटल इन्वेस्टमेंट इन्होंने डाला है, तो अराउंड अठारह हज़ार करोड़ रुपए, अठारह हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ रुपए जो हैं वो इन्वेस्टमेंट इन्होंने इसके अंदर डाला हुआ है। इनके जो पावर प्लांट है अराउंड दो हज़ार चार सौ एकड़ के बीच में बने हुए हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसके बहुत सारे फंडिंग कंपनीज भी हैं यू एस ए वगैरह की, काफ़ी मेन मेन कंपनी है। तो ये रतन इंडिया पावर जो है ये एक private power electricity generating company है, लेकिन काफ़ी बड़ी कंपनी है, इसलिए आपको पता होना चाहिए। Next is यार, this is a very important question, who has been appointed as a whole time member of the Insolvency and Bankruptcy Board of India for five years.
देखो ये नहीं पूछ रहा है कि चेयरमैन कौन अपॉइंट हुआ है, तो अब मैं यहाँ पर आपसे कुछ एक चीज़ें पूछ सकती हूँ। Insolvency and bankruptcy board of India जो है ये कौन से एक्ट के थ्रू आया था, इन which year, कौन से एक्ट के थ्रू इस बोर्ड का फॉर्मेशन किया गया। इस बोर्ड के चेयरमैन अभी कुछ टाइम पहले नए अपॉइंट हुए थे, चेयरमैन कौन है। दूसरा आपसे पूछ सकती हूँ कि मैं होल टाइम मेंबर किसको अपॉइंट किया गया है। ऐसे ही आपका होल टाइम मेंबर जो है सेबी का किसको अपॉइंट किया गया, जब होल टाइम मेंबर सेबी की जिनका नाम था माधबी पुरी बुच, वो होल टाइम मेंबर से क्या बना दी गई, चेयरमैन चेयरपर्सन बना दी गई ऑफ सेबी। तो अब होल टाइम मेंबर सेबी का भी आप बता सकते हैं। तो ऐसे आपको क्या करना है, काफ़ी सारी चीज़ें रिलेट करते हुए चलना है। अब यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा जयंती प्रसाद। जयंती प्रसाद को इधर अपॉइंट किया गया है as the whole time member of I B B I, वो भी कितने सालों के लिए, अगले पाँच सालों के लिए। कब से अपॉइंट किए गए, पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस से अपॉइंट कर दिया गया है और अगले पाँच सालों के लिए यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक यहाँ पर, या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज जो भी पहले होगा उस पर इनका क्या हो जाएगा, रिटायरमेंट हो जाएगा। इनको अपॉइंट किसने किया है, ऑर्डर किसने दिया, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने। क्योंकि ये जो insolvency bankruptcy board of India है ये कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है, कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंतर्गत आता है। इस बोर्ड का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था एक अक्टूबर दो हज़ार सोलह को by insolvency and bankruptcy code of two thousand sixteen. इससे रिलेटेड एक कोड आया था दो हज़ार सोलह में, जिसके बाद में एक अक्टूबर दो हज़ार सोलह को इसको एस्टैब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसके कहाँ पर होंगे, न्यू दिल्ली के अंदर होंगे। किसके अंडर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंडर आता है। एंड चेयरमैन इसके कौन अपॉइंट हुए हैं, बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा, रवि मित्तल को अपॉइंट किया गया है। फिर यहाँ पर आपसे पूछेगा होल टाइम मेंबर सेबी के कौन है, तो आंसर क्या हो जाएगा, अश्विनी भाटिया। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है प्लीज़ गाइस इसको लाइक कर दीजिए, थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। एंड यहाँ पर आपको इस क्लास का पी डी एफ मिल जाएगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Sheetal Sharma zero one. Next is your former army training army training command chief lieutenant general Raj Shukla retired has been appointed as a member of the U P S C in July twenty twenty two is the chairman of U P S C. कहने का मतलब क्या है कि राज शुक्ला जो है ये काफ़ी बड़ा अपॉइंटमेंट हुआ है कि राज शुक्ला जो है उनको क्या बनाया गया है, यू पी एस सी का चेयरमैन, सॉरी यू पी एस सी का मेंबर बनाया गया है। अगर आपसे पूछूं कि यू पी एस सी के मेंबर जो हैं उनका टर्म कितने सालों का होता है, यानी कितने साल तक, एक तो इसमें सिक्सटी फाइव ईयर्स का होता है कि या तो सिक्सटी फाइव ईयर्स या फिर कितने सालों तक वो उस टर्म पे रह सकते हैं, तो याद रखिएगा सिक्स ईयर्स। कितना होता है, सिक्स ईयर्स और sixty five years of age, whichever is earlier. पैंसठ साल के अगर पहले हो गए तो टर्म खत्म हो जाएगा, छः साल उनको काम करते हुए हो गए एज मेंबर ऑफ यू पी एस सी तो टर्म खत्म हो जाएगा। और यहाँ पर चेयरमैन कौन है यू पी एस सी के, मनोज सोनी। अगर आपसे पूछो यू पी एस सी के चेयरमैन का अपॉइंटमेंट कौन करता है तो आंसर क्या होगा, देखो ये हमारे भारतीय संविधान में दिया हुआ है that chairman of U P S C is basically appointed by the president of India. Appointment कौन करता है इनका, प्रेसिडेंट करते हैं इसका अपॉइंटमेंट। इसके अलावा जितनी भी नेशनल कमीशन, चाहे शेड्यूल कास्ट पर हो, चाहे शेड्यूल ट्राइब की हो, या O B C other backward class की हो, या माइनॉरिटी अफेयर्स की हो, जितनी भी नेशनल कमीशंस हैं इन सभी से related S C S T O B C minority affairs, सभी के चेयरमैन कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। Next is here, who has been appointed as the new M D and C E O of National Stock Exchange? Again very good question. क्या होगा आंसर इधर? आलवी प्रभा L V Prabhakar, V P Nand Kumar, Ashish Kumar Chauhan या फिर मुरली एम नटराजन। देखो अगर आप लोग इसी हिसाब से क्लास के अंदर लाइव काउंट दिखाओगे तो फिर तो यार दिल तोड़ दोगे बिल्कुल ही, है ना। मैं यहाँ पर तुम्हें कुछ गलत पढ़ा रही हूँ, तुम्हारे मतलब का नहीं पढ़ा रही हूँ, क्यों तुम लोग क्लास में नहीं आते हो? मैं एक्चुअल में ये चीज़ जानना चाहती हूँ कि प्रॉब्लम क्या है क्लास के अंदर आने से और लाइव आने से प्रॉब्लम क्या है। तुम्हारी कितनी फर्म चल रही है, कितनी मिल चल रही है तुम्हारी, जो तुम्हें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा हो चुका है सब कुछ, तुमने कर लिया है अपनी लाइफ में सब कुछ अकम्प्लिश। बताइए ज़रा प्रॉब्लम क्या है, क्यों क्लास नहीं अटेंड करते हैं? अब मैं यहाँ पर अच्छे से अच्छा कंटेंट भी ले आऊँ तो भी यही रिस्पॉन्स है, और मैं कुछ ना भी लाऊं क्लास तो भी यही रिस्पॉन्स है, तो फिर इसका मतलब क्या है? मुझे क्लास लाना चाहिए कि नहीं लाना चाहिए? आंसर यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो, हो जाएगा इधर आशीष कुमार चौहान जो हैं, इनको क्या अपॉइंट किया गया है? एन एस ई का M D and C E O appoint किया है। Who is appointed as M D and C E O of National Stock Exchange? तो आंसर हो जाएगा आशीष कुमार चौहान। अब यहाँ पर कुछ एक बातें आती हैं, जैसे कि who is the chairman of National Stock Exchange, इसके चेयरमैन कौन है? ठीक है, चेयरमैन और एम डी एंड सी ई ओ दो अलग पोस्टें हैं, ठीक है। उसके अलावा इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका एस्टैब्लिशमेंट कहाँ पर हुआ, इसका जो इंडेक्स है उस पर टॉप कितनी कंपनीज फीचर्स की जाती हैं, कितनी टॉप कंपनीज को फीचर किया जाता है, what is the name of the index of National Stock Exchange and top कितनी कंपनीज फीचर होती हैं। तो सबसे पहले आंसर होगा चेयरमैन का। सबसे पहले चेयरमैन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा आंसर इधर, who is the chairman of National Stock Exchange? बिल्कुल सही है, आंसर हो जाएगा जी सी चतुर्वेदी, यानी कि गिरीश चंद्र चतुर्वेदी, करेक्ट है। उसके अलावा इसका एस्टैब्लिशमेंट कौन से ईयर में हुआ था? एस्टैब्लिशमेंट हुआ मैम नाइनटीन नाइंटी टू में, जिस वक्त क्या आया था हमारा सेबी आया था, सेम ईयर में। इंडेक्स को बोला जाता है निफ्टी, क्योंकि यहाँ पर टॉप फिफ्टी कंपनीज के प्राइजेस जो हैं, शेयर्स जो हैं, उनको लिस्ट किया जाता है। Next is here, who has been appointed as Director Technical of R E C Limited?
अच्छा ये बताओ, ऑप्शंस भी यहाँ पर डिस्कस करें, अगर कोई एक्चुअल में ऑप्शंस हमको लगते हैं कि हाँ ये बढ़िया ऑप्शन है, इनको डिस्कस किया जा सकता है, या या इनका भी कहीं पर अपॉइंटमेंट हुआ है, इंपॉर्टेंट है। हाँ, स्कैम नाइन्टी टू से याद रख लेते हो तो। स्वप्ना ने यहाँ पर आंसर करेक्ट किया है, रेसर हेल, भारती तोमर, गणेश, पैशनेट, माधुरी और जो कि एम डॉट है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पर सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वी के सिंह जो हैं इनको क्या अपॉइंट किया गया है as director technical of R E C limited. R E C limited is basically rural electrification corporation limited. Suman K Bery जो है इनको क्या अपॉइंट किया गया है? तो सुमन के बेरी जो है ये क्या अपॉइंट हुए हैं? तो आंसर क्या होगा इधर? हाँ मैं जानती हूँ M dot, very nice racer hell, बिल्कुल सही। देखो डायरेक्टर टेक्निकल और चेयरमैन में डिफरेंस होता है अगर आप मानते हैं तो। तो जो यहाँ पर बोल रहे हैं देवांगन के ऊपर विवेक कुमार देवांगन, वो क्या है, वो उधर एम डी अपॉइंट हुए हैं, ये डायरेक्टर हैं लेकिन कैसे टेक्निकल डिपार्टमेंट के डायरेक्टर बनाए गए हैं। तो यहाँ पर ब्रैकेट में जो टेक्निकल दिया हुआ है ना बेटा, वो किसके लिए है? वी के सिंह के लिए। सुमन के बैरी ये कहाँ के अपॉइंट हुए हैं? तो याद रखना है ये क्या अपॉइंट हुए हैं, नीति आयोग के वाइस चेयरपर्सन बनाए गए हैं, ये आपको याद रखना है। ओके, उसके अलावा नीति आयोग के सी ई ओ कौन अपॉइंट हुए हैं? Who has been appointed as the C E O of NITI Aayog? तो आंसर क्या हो जाएगा? परमेश्वरन परमेश्वरन अय्यर। और इससे पहले कौन थे? परमेश्वरन अय्यर से पहले वो थे अमिताभ कांत, जिनको जुलाई के अंदर ही क्या बनाया गया है? जी ट्वेंटी शेरपा। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके आएंगे। Next is A R who has been appointed as the next high commissioner of Bangladesh to India. मैं सोच रही हूँ आप कुछ टाइम के लिए ना मैं क्लासेस लूँ ही नहीं। जब तुमको क्लासेस नहीं मिलेंगी ना तब तुम्हें कदर होगी। अब क्लासेस मिल रही है तो कोई कदर करने वाला नहीं है। जब क्लासेस नहीं मिलेंगी कहीं पे भी, जब लगेगा कि करंट अफेयर्स अच्छे से कवर नहीं हो रहा है, तब तुम्हें पता चलेगा। उसके अलावा जब बाकी स्टैटिक और जी ए भी तुम्हारा डब्बा गुल हो जाएगा ना, तब पता चलेगा, जब इतना इनडेप्थ तुम्हें कहीं से नहीं मिलेगा, एक ही क्लास के अंदर सारा इनडेप्थ अच्छे से पढ़ रहे हो, लेकिन अभी उसकी कदर नहीं है और बहुत ही अच्छा काम तुम कर रहे हो, क्योंकि इससे तुम्हारा ही नुकसान है, मेरा नुकसान नहीं है। क्या हो जाएगा इधर करेक्ट आंसर? ऑप्शन है यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान, मुस्तफिजुर इमरान, अब्दुल बासित या फिर नबीन सरकार। देखो आपको याद रखना है कि जो बंदा आया और जो बंदा गया उन दोनों के नाम के आगे मुस्तफिजुर आता है, ठीक है। इसके सामने आता है मुस्तफिजुर रहमान जो है ये क्या हुए हैं, ये अपॉइंट हुए हैं मुस्तफिजुर रहमान। और मुस्तफिजुर इमरान नहीं होंगे, एक्चुअल में मोहम्मद इमरान को इन्होंने क्या किया है, रिप्लेस किया है। किसको रिप्लेस किया है, मोहम्मद इमरान को। सक्सीड या रिप्लेस, आप दोनों चीज़ें यहाँ पर याद रख सकते हो, सक्सीड और रिप्लेस्ड मोहम्मद इमरान, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। मुस्तफिज मुस्तफिजुर रहमान जो है वो अपॉइंट हुए हैं next high commissioner of Bangladesh to India. किसको रिप्लेस कर रहे हैं यहाँ पर, ये रिप्लेस कर रहे हैं मोहम्मद इमरान को, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं। अब तुम लोगों का ये लाइव काउंट देख के ना मेरा दिल बिल्कुल टूट चुका है और अब मेरे पास और कुछ कहने को है नहीं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर है, मैं अपना फोकस करती हूँ, जो मेरा काम है वो मैं करती हूँ, जो आपका काम है वो आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो आप पर डिपेंड करता है। मेरा काम था तुम्हें एक बार बोलना, अगर उसके बाद भी तुम्हें नहीं आना तो it's okay, मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकती। Next is यार who has been appointed as the new president of I F A D. नए राष्ट्रपति, नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं I F A D के। अब यहाँ पर बात आती है कि ये जो I F A D है ये क्या है, तो आंसर क्या होगा इधर, फटाफट से बताओ। I F A D जो है इसका फुल फॉर्म क्या होगा? बिल्कुल सही है, एकदम करेक्ट आंसर कर रहे हो। पहले तो याद रखना है I F A D जो है ये है international fund for agriculture development, इसका याद रख लो, international fund for agriculture development. दूसरा इसके जो प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं वो कौन है, अल्वारो लारियो जो है इनको अपॉइंट किया गया है। कब से ये पोस्ट अज्यूम करेंगे? सो एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस से, first of October twenty twenty two. ये किसको सक्सीड करेंगे, तो आंसर क्या होगा? यहाँ पर पहले कौन अपॉइंटेड थे, तो जो कि I L O के नए यहाँ पर क्या बनाए जाएंगे, प्रेसिडेंट। कब बनाए जाएंगे? एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस से I L O के प्रेसिडेंट बनाए जाएंगे गिलबर्ट हांगबो। तो एक अक्टूबर से ये प्लेस जो है ये वेकेंट हो जाएगा, तो इसीलिए अल्वारो लैरियो जो है वो एक अक्टूबर से इसके नए अध्यक्ष के रूप में काम करेंगे। तो he is going to succeed whom, Gilbert Houngbo of Togo country, जो कि I L O के नए I L O के न्यू डी जी अपॉइंट हुए हैं from first of October twenty twenty two, जो खुद किसको रिप्लेस करेंगे, गिलबर्ट हांगबो रिप्लेस करेंगे आपके जो गाय राइडर हैं उनको, क्योंकि गाय राइडर जो हैं वो कब आ, सेवानिवृत्त हो जाएंगे या फिर कब रिटायर हो जाएंगे या वो पोस्ट कब छोड़ेंगे, तो तीस सितंबर दो हज़ार बाईस को, जिसके बाद में इनको अपॉइंट यहाँ पर किया गया है। अगर आपसे पूछा जाए लारियो जो है ये कौन से नंबर के प्रेसिडेंट बनेंगे I F A D के, तो ये बनेंगे seventh president of I F A D. अब I F A D के बारे में हम कुछ ना पढ़े ऐसा तो हो नहीं सकता, तो मुझे ये बताओ where are the headquarters of I F A D, इसका फॉर्मेशन कौन से ईयर में हुआ, एस्टैब्लिशमेंट कौन से ईयर में हुआ, तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो आपको याद रखना है दिसंबर नाइनटीन सेवेंटी सेवन में I F A D का इस्टेब्लिशमेंट होता है। और इसका हेडक्वार्टर देखो, ये एग्रीकल्चर डेवलपमेंट या फूड से रिलेटेड कोई भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है तो ज़्यादातर उनके headquarters most of the cases में निन्यानवे परसेंट आंसर होगा रोम, इटली। ठीक है, तो इटालियन खाना खा के रोम रोम खुश हो जाता है, तो ऐसे ही I F A D जो है एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर से आपका फूड बनेगा तो फूड खा के रोम रोम खुश हो जाएगा। नेक्स्ट is यार who has been appointed as the M D of National High Speed Rail Corporation Limited N H S R C L recently. Option है आपके सतीश अग्निहोत्री, ब्रजेश कुमार उपाध्याय, यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद या फिर देबाशीष नंदा। क्या हो जाएगा इधर answer that who has been appointed as the M D of National High Speed Rail Corporation Limited. अभी आपकी जो National High Speed Rail Corporation Limited है ये किसके साथ में मिलके यहाँ पर you know high speed rail जो है निकाल रहे हैं, जैसे कि बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट आ रहा है, इसके अलावा सेमी हाई स्पीड रेल जो प्रोजेक्ट्स हैं वो भी आ रहे हैं। तो कौन सी ऐसी गवर्नमेंट है, कौन सी ऐसी सरकार है, विदेशी सरकार है जिसके साथ में इन्होंने ज्वाइन किया हुआ है इस इनिशिएटिव के लिए, हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट्स के लिए? तो आंसर हो जाएगा जापान, जापानीज गवर्नमेंट। ठीक है, और यहाँ पर किसको अपॉइंट किया गया है? राजेंद्र प्रसाद जो है उनको अपॉइंट किया गया है as the M D of National High Speed Rail Corporation India Limited. अब आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें याद रखनी है। कुछ चीज़ें ये है कि इससे पहले यहाँ पर ये किसको सक्सीड करने वाले हैं, तो सतीश अग्निहोत्री जो हैं इनको करप्शन एलिगेशंस की वजह से डिसमिस कर दिया गया, जिसके बाद में ये पोस्ट खाली हो गया, जिस पर राजेंद्र प्रसाद को क्या किया गया है, अपॉइंट किया गया है। यहाँ पर ये ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ प्रोजेक्ट थे with National High Speed Rail Corporation के साथ में नवंबर दो हज़ार सत्रह तक, और यहाँ पर ये Ahmedabad high speed rail project जो है, जिसको बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी कहते हैं, उसके ऊपर भी ऑलरेडी यहाँ पर काम कर रहे थे। ठीक है, ये आपको याद रखना है। लेकिन अब बात आती है कि ये जो National High Speed Rail Corporation Limited है, N H S R C L, ये कौन से ईयर में इसका फॉर्मेशन, इसका एस्टैब्लिशमेंट, यानी कि ये फाउंडेड इन which year, तो आंसर हो जाएगा बारह फरवरी दो हज़ार सोलह को इसका क्या किया गया था, इसका फॉर्मेशन किया गया था, ताकि हाई स्पीड ट्रेन जैसे कि बुलेट ट्रेन्स वगैरह लाई जा सकें, जो आपका काफ़ी टाइम सेव कर दे लॉन्ग डिस्टेंसेस के ट्रैवलिंग पर। और इसका हेडक्वार्टर जो है ये कहाँ पर है, न्यू दिल्ली के अंदर है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट is यहाँ पर आज़ादी का अमृत महोत्सव हम बना रहे हैं, जो आज ख़त्म हो जाएगा, यानी कि ऑफर भी ख़त्म हो जाएगा। ऑफर क्या है, डबल वैलिडिटी के साथ साथ पच्चीस प्रतिशत ऑफ है बैंकिंग सब्सक्रिप्शन पर। बैंकिंग सब्सक्रिप्शन क्या है, जहाँ पर बैंकिंग इंश्योरेंस के आपको कोर्सेज का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, सारे कोर्सेज या फिर सारे मॉक टेस्ट वगैरह तुम परचेज कर सकते हो प्री और मेंस के। तो इस टाइप से हैं, शीतल कोड का यूज़ कर सकते हो, एक्स्ट्रा सिक्स मंथ फ्री मिल रहे हैं अगर सिक्स मंथ का कोर्स परचेज करते हो तो। छः महीने oliveboard फ्री दे रहा है, ऊपर से जो छः महीने का प्राइस है उस पर भी ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ मिल रहा है। लेकिन मिलेगा कब, जब शीतल कोड का यूज़ करोगे तो इस कोड के ऊपर ही ये ऑफर चल रहा है। उसके अलावा इस कोड के ऊपर एक और ऑफर चल रहा है, इस कोड को यूज़ करने पर आपको फिफ्टी फाइव परसेंट ऑफ भी मिलेगा oliveboard के सारे कोर्सेज पर। आज आखिरी दिन है, लास्ट डे है, तो अगर आप परचेज करना चाहते हो तो परचेज कर सकते हो, it's your wish. लेकिन शीतल कोड यूज़ करना मत भूलना। ये सारे कोर्सेज जो आपको दिख रहे हैं ना, इसके अलावा मेरा R R B P O plus clerk mains जो है टॉपर्स बैच वो भी आ चुका है, जिसमें जी एम आप लोगों को मैं पढ़ा रही हूँ, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो अगर आप मेरे साथ में पेड बैच की तैयारी करना चाहते हो। स्पेशली आर आर बी पी ओ और क्लर्क का मेंस बहुत अच्छे से करना चाहते हो कि इस बार हर हालत में आपका क्लियर हो ही जाए, आप यहाँ पर सिलेक्ट हो ही जाओ as you know P O और clerk in R R Bs. Next is here Brajesh Kumar Upadhyay has been appointed as the chairman and managing director of which organization? इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने अपॉइंट किया है ब्रजेश कुमार उपाध्याय को as chairman and M D? क्या होगा आंसर इधर? ऑप्शन है आपके Goa shipyard limited, Coal India limited या फिर गेल लिमिटेड या फिर O N G C. Very nice, correct answer हो जाएगा यहाँ पर गोवा शिपयार्ड लिमिटेड जो है उसके क्या अपॉइंट किए गए हैं, ये नए चेयरमैन एंड एम डी appoint किए गए हैं। नाम है इनका ब्रजेश कुमार उपाध्याय। आज के सेशन में हम लास्ट में क्या करेंगे, अगर टाइम बच गया तो लास्ट में हम रिवीजन करेंगे सारे के सारे इन चीज़ों का। Next is here who has been appointed as the deputy election commissioner of India recently. अभी फिलहाल में किसको डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट किया गया है? इसके अलावा मैं आपसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर पूछ सकती हूँ, ऑब्वियसली मैं पूछ सकती हूँ, ठीक है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर किसको अपॉइंट किया गया है, तो आंसर क्या होगा? आर के गुप्ता, टी टी श्रीकांत या फिर विपिन चंद्रा या फिर कपिल शर्मा। क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर? बिल्कुल सही है, आर के गुप्ता जो है उन्होंने किसको रिप्लेस या सक्सीड किया है? R K Gupta has replaced और succeeded T Srikanth. R K Gupta पूरा नाम क्या है? राजीव कुमार गुप्ता। वहीं पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी कौन है? आर के, यानी कि राजीव कुमार ही हैं। ये आपको इधर याद रखना है। अगर आपसे पूछो कि अभी फिलहाल में जो आपकी इलेक्शन कमीशन है उसने जो पार्लियामेंट्री और असेंबली इलेक्शंस होते हैं ना, तो उसमें जो भी कैंडिडेट पार्टिसिपेट करते हैं, पोल इलेक्शंस जो होते हैं, कैंडिडेट जो होते हैं, उसके ऊपर एक एक्सपेंडिचर लिमिट होती है कि आप इतना खर्चा कर सकते हैं अगर आपका कोई भी इलेक्शन होता है। तो यहाँ पर दो तरीके के इलेक्शन होते हैं, जिससे हम क्या बनते हैं, एक से बनते हैं पार्लियामेंट्री इलेक्शन होते हैं, जिससे क्या लोग बनते हैं, एम पी वगैरह के जो इलेक्शन होते हैं, और एक होते हैं आपके असेंबली इलेक्शन, यानी कि जो स्टेट के इलेक्शन होते हैं एम एल एज वगैरह के लिए, ठीक है। तो अब पार्लियामेंट्री एक्सपेंडिचर और असेंबली इलेक्शंस जो हैं वो यहाँ पर रिवाइज किए गए हैं। मुझे कौन बता सकता है कि यहाँ पर रिवाइज करके पार्लियामेंट्री ये दो अलग कैटेगरीज में, एक तो है बिग स्टेट्स के लिए जो बड़ी स्टेट्स हैं जहाँ पर ज़्यादा पॉपुलेशन है, और एक है आपकी स्मॉल स्टेट्स के लिए। तो अब मुझे ये बताइए बिग स्टेट्स के लिए कितने एक्सपेंडिचर से बढ़ा के कितना एक्सपेंडिचर कर दिया। पहले होता था पिचहत्तर लाख रुपए, ये पिचहत्तर लाख रुपए की खर्चे की लिमिट होती थी, इसको बढ़ा के कितना कर दिया है, पचानवे लाख कर दिया है। स्मॉल स्टेट्स के लिए पहले चौवन लाख हुआ करता था, इसको बढ़ा के कितना कर दिया है, तो आंसर क्या होगा, सेवेंटी फाइव लाख। लेकिन इनमें से सिर्फ एक ऐसी you know U T है, ठीक है, स्मॉल स्टेट्स के साथ यूटीज का भी सेवेंटी फाइव लाख है, जिसका सेवेंटी फाइव लाख की जगह कितना है, नाइन्टी फाइव लाख है, जस्ट लाइक बिग स्टेट्स। वो कौन सी यूटी है? तो आंसर क्या होगा, जम्मू एंड कश्मीर जो है उसका नाइन्टी फाइव लाख ही है। ये आपको इधर याद रखना है। अगर आपसे पूछेगा असेंबली इलेक्शंस के अंदर जो एम एल एज या स्टेट इलेक्शंस जो होते हैं उसके अंदर बिग स्टेट्स के लिए कितना यहाँ पर कर दिया गया है, तो आंसर क्या होगा, इनिशियली कितना होता था, अट्ठाईस लाख रुपये होता था। अट्ठाईस लाख को बढ़ा के बिग स्टेट्स के लिए कितना कर दिया है, बड़ी स्टेट्स के लिए कर दिया है चालीस लाख रुपए। वहीं पर स्मॉल स्टेट्स, अब आप कहेंगे मैम बिग स्टेट क्या होती है, जैसे कि आपकी मध्य प्रदेश हो गई, महाराष्ट्र हो गई, है ना, ये बड़ी बड़ी स्टेट्स होती है, और उत्तर प्रदेश हो गई। स्मॉल स्टेट्स जैसे कि गोवा, सिक्किम, ये क्या हैं, छोटी छोटी स्टेट्स हैं, ठीक है, यहाँ पर लोग भी कम रहते हैं। और छोटी स्टेट्स के लिए पहले कितना हुआ करता था, बीस लाख की जो लिमिट हुआ करती थी उसको करके कितना कर दिया है, बढ़ा के अट्ठाईस लाख कर दिया गया है। ये आपको याद रखना है। सबसे पहली बार एक्सपेंडिचर, जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर हुआ करते थे इलेक्शन के अंदर, पार्लियामेंट्री या असेंबली इलेक्शन हुआ करते थे, वो सबसे पहली बार रिवाइज कब हुए थे, तो किस ईयर में, तो आंसर क्या हो जाएगा टू थाउजेंड फोर्टीन में। उसके बाद में दो हज़ार बीस में भी इसको रिवाइज किया गया था, by how much percent, ten percent इसके अंदर क्या किया गया था, इंक्रीज किया गया था, और अब इसको फर्दर किया गया है in the year twenty twenty two. तो इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर न्यूज़ थी जनवरी मंथ से रिलेटेड, जो कि मैंने यहाँ पर पेड बैच के अंदर बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कराई है। इसके अलावा ऐसी बहुत ही अमेजिंग न्यूज़ जो है मैंने जनवरी मंथ की कल कराई है। कल मेरी फर्स्ट क्लास थी कि इसकी R R B P O toppers batch की, ठीक है, तो P O and clerk toppers batch की, तो उसमें मैंने ये कराया था। और आ, कल भी मेरी क्लास होने वाली है। इनफैक्ट इसके अलावा जी बी ओ बैच भी आने वाला है, R R B G B O batch, ठीक है, तो ये काफ़ी सारे मेरे बैचेस आने वाले हैं। तो आप चाहें तो banking super elite plan purchase कर सकते हैं शीतल कोड का यूज़ करके, और मेरी सारी क्लासेस अवेल कर सकते हैं। Next is here who has been appointed as the president of the Association of Indian University, A I U जो है ये एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट हुए हैं? ऑप्शन है आपके महेंद्र पाल, नीतीश निशित वर्मा, या फिर अमीर सुभानी, या फिर सुरंजन दास। वेरी नाइस, यहाँ पर क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर हो जाएगा सुरंजन दास जो है इनको Association of Indian University A I U का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। अगर आपसे पूछो अमीर सुभानी जो है इनको भी कुछ अपॉइंट किया गया था, तो आंसर क्या होगा, किसी एक स्टेट के चीफ सेक्रेटरी बनाए गए हैं। So he has been appointed as the, और काफ़ी पहले बनाए गए हैं, यानी कि around you know January month में बनाए गए थे, चीफ सेक्रेटरी ऑफ बिहार, ठीक है, मुख्य सचिव बनाए गए हैं कहाँ के, बिहार के। उससे पहले बिहार के अंदर ये डेवलपमेंट कमिश्नर हुआ करते थे, और इसकी इनकी जगह पर फिर डेवलपमेंट कमिश्नर कौन बना दिए गए, कमेंट सेक्शन के अंदर लिखो। Next is here S B I General Insurance has appointed dash as managing director and C E O. किसके M D and C E O appoint किया गया है, S B I General Insurance Company.
S B I general insurance company है, ये एस बी आई और कौन सी दूसरी इंश्योरेंस कंपनी के बीच का जॉइंट वेंचर है? तो आंसर क्या होगा? कौन से ईयर में आपकी S B I general insurance company जो है इसका फॉर्मेशन हुआ? तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? वेरी नाइस, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा परितोष त्रिपाठी जो हैं, इनको क्या अपॉइंट किया गया है? इनको M D and C E O appoint किया गया है of S B I general insurance company. ठीक है, अब यहाँ पर बात आती है परितोष त्रिपाठी, आप लोगों का आंसर एकदम सही है। अब मुझे ये बताओ S B I general insurance company की स्थापना जो हुई वो कौन से ईयर में हुई, क्या होगा आंसर? इसके अलावा एक और अपॉइंटमेंट हुआ था इधर, डी एम डी का भी अपॉइंटमेंट हुआ S B I general insurance के अंदर। मैनेजिंग डायरेक्टर और सी ई ओ तो अपॉइंट हुए हैं, इसके अलावा डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर डायरेक्टर भी अपॉइंट हुए हैं। तो आंसर क्या होगा? वो भी बेसिकली पब्लिक एंड जो रिसर्च एनालिसिस है उसकी यहाँ पर ही अपॉइंट हुए हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा इधर? एस बी आई के जो कॉर्पोरेट सेंटर में यहाँ डी एम डी अपॉइंट हुए हैं। इसके अलावा एस बी आई के एम डी बताओ, ये तो जनरल इंश्योरेंस है ना, खाली एस बी आई के एम डी बताओ और एस बी आई के डी एम डी बताओ, जल्दी से बताओ। Who has been appointed as the M D of S B I, recently अभी अपॉइंटमेंट हुआ था, और डी एम डी कौन है? डी एम डी मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D M D direct deputy managing director कौन अपॉइंट हुए हैं? क्या वो नितिन चुग हैं? और अगर पूछेगा एम डी कौन है तो आंसर क्या हो जाएगा? आलोक कुमार चौधरी। ठीक है, याद रहेगा यहाँ पर। और अगर मैं आपसे पूछूं परितोष त्रिपाठी जो है इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, तो आंसर क्या हो जाएगा? पी सी कांडपाल को। पी सी कांडपाल जो है ये क्या अपॉइंट हुए हैं? ये अपॉइंट हुए हैं D M D of P and R E at corporate centre of S B I. ठीक है, एस बी आई में अपॉइंट हुए हैं, ना कि S B I general insurance में। ठीक है, ये याद रखे रहेगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है यहाँ पर who was recently appointed as force commander for U N in South Sudan, क्या हो जाएगा इधर आंसर? यहाँ पर किसको अपॉइंट किया गया है यू एन मिशन के लिए फोर्स कमांडर साउथ सुडान के अंदर? ऑप्शन है लेफ्टिनेंट जनरल शैलेश तिनायकर, एस एस मिश्रा, हर्षा गुप्ता या फिर मोहन सुब्रमण्यम। क्या होगा करेक्ट आंसर इधर? Very nice, everybody is giving correct answer. Correct answer हो जाएगा जो हमारे लेफ्टिनेंट जनरल है मोहन सुब्रमण्यम, उनको अपॉइंट किया गया है। फिर एक मेरे दिमाग में ना ऐसे ही एक चीज़ आ गई, क्या चीज़ है पता नहीं क्यों कैसे आई है, लेकिन एस एस मुंद्रा जो हैं ये पहले क्या थे, ये आपके फॉर्मर डेप्यूटी गवर्नर रह चुके हैं, ये किसके चेयरपर्सन अपॉइंट हुए हैं? तो आंसर यहाँ पर क्या होगा?
किसके चेयरपर्सन अपॉइंट हुए हैं? जून के अंदर इनका अपॉइंटमेंट हुआ था as the chairperson of which company? तो बी एस ई के चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं? S S Mundra. तो जब N S E N S E की बात चल रही थी तो बहुत सारे लोग एस एस मुंद्रा लिख रहे थे, तो मैं उस वक्त पर करेक्ट करने का सोचा था लेकिन मैं भूल गई थी, तो मैंने सोचा कि अब क्यों ना इसे करेक्ट कर दिया जाए। Next is here who has been appointed as the C E O and managing director of Aviva India. क्या होगा यहाँ पर आंसर? अवीवा इंडिया जो है ये किस टाइप की फर्म है, तो आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ। बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर असित रथ जो है इनको अपॉइंट किया गया है as a C E O and managing director of Aviva India. किसको रिप्लेस करेंगे? तो he is going to succeed और रिप्लेस अमित मलिक। अमित मलिक जो पिछले दस सालों से यहाँ पर as M D and C E O काम कर रहे हैं। अब ये अवीवा कंपनी क्या है? Aviva India is basically Aviva life insurance company है, ये इंडिया लिमिटेड। इसका पूरा नाम क्या है? इसके अंतर्गत यहाँ पर अवीवा जो है ये एक आपकी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, ठीक है। एल आई सी लिख रही हूँ लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि ये एल आई सी फर्म है, ये क्या है? लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, इंश्योरेंस कंपनी है, ये आपको याद रखना है अवीवा, ठीक है, ये याद रहेगा आपको। अवीवा जो है किसके बीच का जॉइंट वेंचर है, तो आपको याद रखना है। एक तो है अवीवा इंटरनेशनल। अवीवा इंटरनेशनल क्या है? होल्डिंग्स लिमिटेड, ये एक U K based insurance company है और इसने किसके साथ में टाई अप किया है या किसके साथ में जॉइंट वेंचर किया है? जो भारत का डाबर ग्रुप है उसके साथ में, ठीक है। और ये इंडिया के साथ कब से जुड़ी हुई है? एटीन थर्टी फोर से ये इंडिया के साथ जुड़ी हुई है अवीवा इंटरनेशनल, जो कि ये क्या है? लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है इंडिया के अंदर। और ये किसके साथ पार्टनरशिप करके या जॉइंट वेंचर में चलाई गई है? डाबर ग्रुप के साथ में। Next is here name the actor who has been appointed as the brand ambassador of PokerBaazi dot com. बस यही रह चुका है इनकी लाइफ में, पोकरबाजियों में ही लगे रहते हैं। सलमान खान, ए आर रहमान, अक्षय कुमार या फिर शाहिद कपूर। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर इधर? वेरी नाइस, यहाँ पर सबसे पहले आंसर करेक्ट किया है Bharti, passionate, Swapna, Aman, racer, exam level G A एकदम सही है। सुमित, शिरीषा का आंसर करेक्ट है, गणेश का आंसर करेक्ट है। वेरी नाइस, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर शाहिद कपूर को अपॉइंट किया गया है पोकरबाजी डॉट कॉम का brand ambassador. Next is here who has been appointed as the new brand ambassador of FanCode which is a live content sports statistics and e commerce market place. क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन है आपके जसप्रीत बुमराह, रवि शास्त्री, राहुल राहुल द्रविड़ या फिर विराट कोहली। हाँ बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा रवि शास्त्री को इधर अपॉइंट किया गया है फैन कोड का ब्रांड एम्बेसडर। अगर आपसे पूछूं इनमें से दिए हुए ऑप्शन में से Wisden Almanack के पांच जो five cricketers of the year निकाले गए थे उनमें से कौन सा एक इन ऑप्शंस के अंदर दिया हुआ है, तो आंसर क्या होगा? तो इंडिया की तरफ से दो थे Wisden Almanack five cricketer of the years के अंदर, तो उसमें एक थे जसप्रीत बुमराह और दूसरे कौन से थे? Rohit Sharma. Next is here, who has been appointed as the president of Financial Action Task Force. This is a really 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 important question कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है इसके नए प्रेसिडेंट जो हैं वो कौन अपॉइंट हुए हैं। क्या हो जाएगा आंसर? टी राजा कुमार। अब बात आती है टी राजा कुमार जो है ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो आंसर क्या होगा? क्या काम करती है ये फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स? देखो आपको याद रखना है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है ये आपकी जानी जाती है anti money laundering, terror financing के खिलाफ। ये क्या करती है, कंट्रीज़ के ऊपर नज़र रखती है, उनको एक पैरामीटर देती है किस हिसाब से उनको चीज़ें करनी चाहिए। टी राजा कुमार इसके प्रेसिडेंट हैं जो कि कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, सिंगापुर से हैं ये। अगर आपसे पूछा जाए एफ ए टी एफ जो है ये कौन से ईयर में स्टैब्लिश हुई थी, फाउंडेड इन which year, तो आंसर क्या हो जाएगा नाइनटीन एटी नाइन में। If I ask you that India became member of F A T F in which year, India इसका मेंबर कौन से ईयर में बना था, तो आंसर क्या होगा? तो याद रखिएगा यहाँ पर इंडिया इसका मेंबर बना था as thirty fourth member country of F A T F on twenty fifth June two thousand ten. दो हज़ार दस में इंडिया क्या बना था, इसका थर्टी फोर्थ मेंबर बना था इंडिया। किसका? एफ ए टी एफ का। एफ ए टी एफ जो है ये दो तरीके की लिस्ट जारी करती है, एक को बोलते हैं ग्रे लिस्ट, एक को बोलते हैं ब्लैक लिस्ट। अभी फ़िलहाल में कौन सी कंट्री है जो ग्रे लिस्ट में वापस से मेंटेन की गई है और दो हज़ार अठारह से वो कॉन्टीन्यूसली you know इसमें अराउंड मेंटेन की जा रही है, मतलब कभी इसके अंदर होती है, कभी निकल जाती है एक दो महीने के लिए, फिर वापस आ जाती है। तो यानी कि ये वो कंट्रीज़ हैं ग्रे लिस्ट के अंदर जिनको ये बोला गया है कि अगर तुम यहाँ पर ध्यान नहीं दोगे, क्योंकि तुम्हारे इधर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग हो रहा है, यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग हो रहा है और टेरर फाइनेंसिंग, आतंकवादी गतिविधियों के ऊपर पैसा जो है मनी लॉन्ड्रिंग करके उन पर लगाया जा रहा है, तो इसमें पाकिस्तान जो है उसको क्या कर दिया गया है, मेंटेन कर दिया गया है, रिटेन कर दिया गया है। इससे पहले पाकिस्तान के साथ साथ यू ए ई भी जो है वो टेरर फाइनेंसिंग का हब माना जाता है। ब्लैक लिस्ट में वो कंट्रीज़ होती हैं जिनको ये डिक्लेयर कर चुके हैं कि ये कंट्रीज़ ना कभी ध्यान देंगी, लेकिन ये ग्रे लिस्ट में वो कंट्रीज़ होती है जो कहती है नहीं हम कर रहे हैं, जो तुमने हमें गाइडलाइंस दिए हैं हम उस पर काम कर रहे हैं, और जब ये कन्विंस हो जाती है तो उनको ग्रे लिस्ट से निकाल देती हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल पाकिस्तान उसको कंप्लीट नहीं कर पाया उन पॉलिसीज़ को, तो ये ग्रे लिस्ट के अंदर डाला हुआ है। ब्लैक लिस्ट के अंदर आप आप पूछेंगे मैम कौन सी कंट्रीज़ है जो ब्लैक लिस्ट के अंदर डाल डाली जा चुकी हैं, उसका सबसे टॉप एग्जाम्पल है नॉर्थ कोरिया। ये कह चुके हैं कि भाई साहब ये तो बेशरम हो चुके हैं, ये तो सुनेंगे नहीं, ठीक है, तो उनको ब्लैक लिस्ट में डाला हुआ है। नेक्स्ट is यार government revamped banks board bureau into financial services institution bureau. पहले ये ना बैंक बोर्ड ब्यूरो के नाम से जाना जाता था, लेकिन इसके अंदर एक्चुअल में बैंक बोर्ड ब्यूरो का काम क्या होता है, ये ब्यूरो जो है ये सारे जितने भी तरीके की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करने वाली जितनी भी कंपनीज होती है, जो भी इंस्टीट्यूट होते हैं, बेसिकली सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के ऊपर ये एक ब्यूरो है, लेकिन नाम खाली बैंक बोर्ड ब्यूरो क्यों, तो इसको रिवैम्प किया गया और इसको नाम दिया गया कि भाई बैंक ब्यूरो नहीं है खाली ये ये फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो है। चाहे किसी भी तरीके की कोई भी फाइनेंशियल सर्विसेज कोई भी इंस्टीट्यूशन दे रहा है उसका ये ब्यूरो है जो इसके अंदर कवर्ड होगा। तो इसके अंदर कुछ रूल्स वगैरह भी चेंज किए गए और इसको अब नाम बदलकर इसका क्या कर दिया गया है, नाम और काम बदलकर फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो रख दिया गया है। इसके चेयरमैन बैंक्स बोर्ड ब्यूरो के जो भी चेयरमैन थे वो अब चेयरमैन बन चुके हैं F I S B. Answer क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा भानु प्रताप शर्मा, ठीक है, याद रहेगा आपको। अच्छा, अब यहाँ पर बात आती है बहुत अच्छे रेसर है, कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशंस पर इसको रिवैम्प किया गया from banks board bureau to financial services institution bureau. क्या हो जाएगा यहाँ पर आंसर, क्या हो जाएगा इधर करेक्ट आंसर। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। इस क्लास के पी डी एफ के लिए ज्वाइन करें शीतल शर्मा जीरो वन मेरा टेलीग्राम चैनल है। वेरी नाइस। क्या हो जाएगा, पीजे नायक कमेटी जो है, ठीक है, पीजे नायक कमेटी जो है उसके रिकमेंडेशंस पे इसको क्या किया गया है, उसके रिकमेंडेशंस पे इसको रिफॉर्म किया गया। भानु प्रताप शर्मा का अपॉइंटमेंट हुआ था बैंक्स बोर्ड ब्यूरो के चेयरमैन के रूप में इन the year two thousand seventeen. उसके बाद में अब ये वापस से चुने गए हैं एफ I S B के नए चेयरपर्सन। नेक्स्ट is यार K K Venugopal was reappointed as dash for three months. तीन महीने के लिए वापस से के के वेणुगोपाल को क्या अपॉइंट किया गया है एज कैग। क्या ये कैग थे इससे पहले? नहीं। Solicitor general of India, advocate general of state या फिर attorney general of India. Why advocate general of state? क्योंकि एडवोकेट जनरल जो होता है वो स्टेट लेवल पर होता है, जैसे आपका you know national level पर होता है अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल जो होता है इसको बोला जाता है first law officer of India. ये सबसे बड़ा कानून अधिकारी या फिर विधि अधिकारी आप इसे कह सकते हैं कि पहला सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है हमारे देश का, ठीक है। उसके बाद में एडवोकेट जनरल जो होता है वो किसी एक राज्य का सबसे बड़ा कानूनी अधिकारी होता है, कानून अधिकारी होता है। एडवोकेट जनरल के अंदर के नीचे आता है जो जूनियर होता है वो होता है सॉलिसिटर जनरल, ठीक है। ये आपको इधर याद रखना है। अब इससे रिलेटेड यहाँ पर हम सारी चीज़ें कर लेते हैं। पहले तो मुझे ये बताइए who is the C A G of India, India के कैग का नाम बताइए। कैग के साथ साथ एक और आता है सी जी ए, यानी कि जो आपका कॉम्प्ट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स होता है। ये तो क्या है, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है, वो होता है कॉम्प्ट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। तो सी जी ए और कैग दो अलग पोस्ट हैं। अब आपको पहले तो बताना है कि जो हमारे कैग हैं उनका नाम क्या है, ठीक है। आर्टिकल एक सौ अड़तालीस बताता है कि जो कैग है वो इंडिया के अंदर होगा। कैग का टर्म होता है सिक्स इयर्स का या सिक्सटी फाइव इयर्स की एज का, ठीक है। सैलरी कुछ अराउंड ढाई लाख होती है इनकी। अब मुझे ये बताइए who is the current C A G, हमारे कौन है कैग ऑफ इंडिया कौन है? बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। और अगर सी जी ए पूछूं तो बोलोगे क्या? सी जी ए होगा तो आंसर हो जाएगा सोनाली सिंह, और अगर बोलूँ कैग कौन होगा तो आंसर हो जाएगा जी सी मुर्मू, ठीक है। अब यहाँ पर आता है who is the solicitor general of India. अभी फिलहाल में who is the present solicitor general of India. Solicitor general of India जो है ये अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के अंडर काम करता है, उसका जूनियर होता है। इस तरीके से आपको याद रखना है, ठीक है। तुषार मेहता एकदम सही है। क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हो जाएगा तुषार मेहता, ठीक है। अब अगर आपसे यहाँ पर पूछेगा that who is the advocate general of state, अब कौन सी स्टेट का है? अब मुझे ये बताइए जरा दैट यहाँ पर के के वेणुगोपाल जो है ये क्या है? Who is the present attorney general for India. अभी फिलहाल में कौन है? के के वेणुगोपाल। के के वेणुगोपाल जो है इनको वापस से अपॉइंट कर दिया गया है अगले तीन महीने के लिए। ये प्रेजेंट आपके क्या हैं? फिफ्टींथ नंबर के ये आपके अटॉर्नी जनरल हैं, एजी हैं, और करंट एजी भी यही है। दो हज़ार बीस में इनको वापस से रीअपॉइंट किया गया था, क्योंकि सबसे पहले यहाँ पर ये अटॉर्नी जनरल बने थे, एजी बने थे दो हज़ार सत्रह में, फिर इनको वापस से रीअपॉइंट किया गया दो हज़ार बीस में, फिर वापस से रीअपॉइंट किया गया है दो हज़ार बाईस में। मतलब इनका टर्म एंड ही नहीं होने दे रहे हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अगर एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट होते तो आपसे पूछता कौन से स्टेट के हैं, ठीक है। ये अलग अलग स्टेट के अलग अलग है, जैसे हरियाणा के हैं बी आर महाजन, और जम्मू कश्मीर के हैं डी सी रैना, और, और झारखंड के हैं राजीव रंजन, इस हिसाब से अलग अलग हैं, ठीक है। आज़ादी का अमृत महोत्सव सोलह अगस्त को एंड होने वाला है, तो यहाँ पर आपको डबल वैलिडिटी और पच्चीस परसेंट ऑफ मिलेगा सारे बैंकिंग सब्सक्रिप्शन पर, शीतल कोड का यूज़ करने पर। ये सारे डिफरेंट कोर्सेज हैं, इसमें से ये वाला कोर्स जो है इसमें जी ए आप लोगों को मैं पढ़ाने वाली हूँ। तो अगर आप मेरा साथ में जी ए की तैयारी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मेरे साथ में जुड़ सकते हैं। कल से क्लास शुरू हो चुकी है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं शीतल कोड लगा के। अभी आपको मैक्सिमम ऑफ मिल जाएगा, बाद में परचेज करोगे तो फिर आपको थोड़ा महंगा पड़ेगा, ठीक है। तो आज है लास्ट डे, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा एक बार क्विक रिवीजन हो जाए, क्या बोलती है पब्लिक? क्विक रिवीजन हो जाए, रिवीजन करने का है, कितने लोगों को रिवीजन करने का है? मैं सिर्फ क्वेश्चन बोलूंगी, आंसर चाहिए। रिवीजन चाहिए तो कमेंट सेक्शन के अंदर यस लिख दो, पहले ही आ गया यस। वैसे मैंने ऑलरेडी इसमें लिख दिया है तो क्या ही रिवीजन होगी, चलो कोई बात नहीं। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन, किसको अपॉइंट किया गया है C E O of Paytm Payment Services Limited? Answer क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा नकुल जैन को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, who has been appointed as new chief economist and senior vice president for development economics? किसको यहाँ पर डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स के लिए वाइस सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और चीफ इकोनॉमिस्ट तय किया गया है? आंसर क्या हो जाएगा? इंदरमीत गिल। नेक्स्ट is यार वोडाफोन इंडिया के नए सी ई ओ कौन होंगे? आंसर क्या हो जाएगा? अक्षय मुंदोरा जो है उनको बोला है कि वोडाफोन इंडिया को मून तक ले जाना है अक्षय को। Next is यार who has been appointed as international association के जो पोर्ट एंड हार्बर्स के इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेशन कौन करेंगे? एन रासु करनूस करुनेसान, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट is यार who among the following appointed as नया प्राइम मिनिस्टर श्रीलंका का और पंद्रहवें नंबर का पी एम किसको चुना गया है? दिनेश को चुना गया है। और president, ninth president and current president of Sri Lanka किसको? रानिल को अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट is यार रतन इंडिया पावर, यहाँ पर लिखते रहो, तुम लोगों को मतलब नहीं है मैम क्या करिए, तुम्हारे जैसे ही तुम्हारे स्क्रीन पर क्वेश्चन आए नीचे ऑप्शन नहीं देखने किसी को, कसम लगेगी तुम्हें, ठीक है, ऑप्शन नहीं देखने हैं, सीधा क्वेश्चन देखो और आंसर लिखो कमेंट सेक्शन के अंदर, अपने साथ बेवफाई मत करना। रतन इंडिया पावर जो है उसके एम डी कौन अपॉइंट हुए हैं? Brijesh Gupta. Next is यार insolvency bankruptcy board of India के नए यहाँ पर होल टाइम मेंबर कौन अपॉइंट हुए हैं? आंसर क्या होगा? जयती प्रसाद। नेक्स्ट is यार राज शुक्ला को अपॉइंट किया गया है मेंबर ऑफ यू पी एस सी जुलाई के अंदर। कौन है chairperson of U P S C? Manoj Soni. Next यहाँ पर है N S E national stock exchange के एम डी एंड सी ई ओ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? Ashish Kumar Chauhan. Next is यार R E C rural electrification corporation limited के डायरेक्टर टेक्निकल कौन अपॉइंट हुए हैं? आंसर हो जाएगा वी के सिंह, विवेक कुमार सिंह, तो यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट is यार नए हाई कमिश्नर बांग्लादेश कौन कौन होंगे of Bangladesh to India? Bangladesh से इंडिया के लिए नए हाई कमिश्नर कौन बनाए गए हैं? वो है मुस्तफिजुर मुस्तफिजुर रहमान, ठीक है, रहमान नाम है, ए आर रहमान से याद रख लेना। नेक्स्ट is यार I F A D के नए प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? International fund for agriculture development के आंसर होगा अल्वारो लारियो। किसको रिप्लेस करेंगे? गिलबर्ट हांगबो को। नेक्स्ट है आपका हाई स्पीड रेल कॉर्पोरेशन जो है उसके एम डी किसको अपॉइंट किया गया है? आंसर होगा राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जल्दी से देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, ब्रजेश कुमार उपाध्याय यहाँ पर अपॉइंट हुए हैं C M D of which organisation? तो ब्रजेश कुमार उपाध्याय होगा तो आंसर क्या हो जाएगा? गोवा शिपयार्ड।
Next यहाँ पर है डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर किसको अपॉइंट किया गया है, तो आंसर क्या होगा? तो वो है आर के गुप्ता, राजीव कुमार गुप्ता, रिप्लेस किया है टी श्रीकांत को। Next is here Association of Indian University के प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? सुरंजन दास, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट is here S B I General Insurance Company के नए M D and C E O कौन अपॉइंट हुए हैं, तो आंसर हो जाएगा परितोष त्रिपाठी, ठीक है। तो परितोष के अंदर कोई दोष नहीं था, इसीलिए S B I general insurance ने कहा इसके अंदर तो कोई दोष ही नहीं है, इसको बना दो, ठीक है, कुछ भी चल रहा है यार। Force commander for U N mission in South Sudan किसको अपॉइंट किया गया है, तो मोहन सुब्रमण्यम जो है वो सबका मन मोह लेंगे यू एन के अंदर और साउथ सुडान में। नेक्स्ट is यार who has been appointed as C E O and managing director of Aviva India. तो अवीवा जो बोल रहा है कि अभी किसने यहाँ पर वाइवा देना पड़ेगा, जो रथ पर आ रहा है, क्या नाम है उसका, असित रथ, जो रथ पर सिट करके आ रहा है उसका नाम है असित रथ। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका name the actor who has been appointed as the brand ambassador of PokerBaazi dot com. तो अब यहाँ पर इनकी मूवीज़ तो ज़्यादा चल नहीं रही हैं, तो अब ये पोकरबाजी करने लगे हैं शाहिद कपूर। नेक्स्ट यहाँ पर है fan code a live content sports statistic. तो यहाँ पर फैन कोड जो है अब ये एक तरीके से फ़ैन बन के रह चुके हैं, नाम क्या है इनका, रवि शास्त्री। तो ये इस टाइप के अब इवेंट चला रहे हैं फैन कोड वगैरह, क्योंकि अब एज सच सब्सटेंशियल कोई काम तो बचा नहीं। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका प्रेसिडेंट कौन बनाए गए हैं एफ ए टी एफ के, तो आंसर क्या हो जाएगा, टी राजा कुमार। वो आदमी राजा है जो एक्चुअल में दूसरों की anti money laundering, money laundering और टेरर फाइनेंसिंग के ऊपर जिसको ध्यान दिया जाए तो वो आदमी राजा ही होना चाहिए। नेक्स्ट is here यहाँ पर एफ I S B के नए चेयरमैन किसको अपॉइंट किया गया है, फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन बोर्ड का, तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा Bhanu Pratap Sharma. Next is यार के के वेणुगोपाल को रीअपॉइंट किया गया है तीन महीने के लिए, किस पोस्ट पर, ये है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, और इनको वापस से तीन महीने के लिए और अपॉइंट कर दिया है के के वेणुगोपाल को, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा जो रिविजन है आज का वो खत्म हो गया है। अब आप लोगों के लिए होमवर्क है जो आफ्टर the class मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आप सबमिट करेंगे। होमवर्क क्वेश्चन क्या है, get ready guys, homework question है आपका गोवा शिपयार्ड के गोवा शिपयार्ड के यहाँ पर किसको अपॉइंट किया गया है as chairman and M D, किसको अपॉइंट किया गया है, ये आपका होमवर्क है। इससे रिलेटेड कल आपका टॉप टेन का लीडर बोर्ड शो करूंगी, एटलीस्ट बीस पच्चीस बच्चों का आंसर आना चाहिए, तभी टॉप टेन स्टूडेंट्स को दिखाऊंगी जिनका सबसे पहले और करेक्ट आंसर आया। और शीतल कोड का यूज़ कर सकते हैं, आज लास्ट डे है सेल का, तो यहाँ पर आपको बेनिफिट मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं Sheetal Sharma zero one, like share and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको क्लास कैसी लगी, और बेल आइकन पर दबाएंगे तो आपको डेली क्लास की नोटिफिकेशन भी मिलेगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone, bye bye and take care. Wish you guys all the best for your upcoming exam.